हेलो एंड वेलकम दोस्तों, The Mission Development Academy में आप सभी का स्वागत है। और आज हम अध्याय नंबर छः को जानेंगे, ठीक है। अध्याय नंबर छः के बारे में बात करेंगे कि छः, जिसका नाम है नए प्रश्न और नए विचार। हमने भी आपको अध्याय पाँच तक प्रोवाइड करा चुके हैं। देखिए ये सीरीज हमारे NCERT की चल रही है, जिसमें हम आपको social science, Hindi, English, math सभी आपको प्रोवाइड कराएंगे, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में। जिसमें आज हम बात करेंगे HISTORY के अध्याय नंबर सिक्स के बारे में, जिसका नाम है नए प्रश्न और नए विचार। देखिए नए प्रश्न और नए विचार क्वेश्चन के नेम से क्या मतलब है। देखिए नए प्रश्न मतलब आप कुछ नई चीज़ों को जानेंगे, जिससे आपके मन में क्या कुछ डाउट होगा, प्रश्न होगा कि ऐसा ये क्यों हुआ, कैसे हुआ, किस कारण से हुआ होगा। नए विचार मतलब आप जब ये कहानियाँ सुनेंगे या फिर कुछ नई चीज़ को जानेंगे तो आपके बारे में नए विचार आएंगे, ठीक, आपके दिमाग में। तो नए प्रश्न और नए विचार, इसका मतलब आप कुछ नई चीज़ सीखने को मिलेगी आज। तो इस CHAPTER में हम कुछ नई चीज़ सीखेंगे, ठीक। उससे पहले हम क्या कर लेते हैं, अनघा, अनघा के विचार पढ़ लेते हैं, ठीक। अनघा ने क्या लिखा है वो पढ़ लेते हैं हम। अनघा निकली सैर पर। देखिए अनघा आज पहली बार अपने विद्यालय की ओर से सैर पर जा रही थी। देखिए आज के विद्यालय टूर लग रहा था, जैसे पिकनिक पे जाते हैं ना हम हमारे स्कूल से, ऐसे ही आज अनघा अपने विद्यालय से टूर पे जा रही थी। इसके लिए उसने देर रात पुणे महाराष्ट्र से वाराणसी उत्तर प्रदेश की ट्रेन पकड़ी। मतलब कहाँ से कहाँ जा रही थी वो, महाराष्ट्र पुणे से उत्तर प्रदेश वाराणसी जा रही थी। स्टेशन पर अनघा को छोड़ने आई उसकी माँ ने अध्यापिका, अध्यापिका से कहा, बच्चों को बुद्ध के बारे में बताने के साथ साथ उन्हें सारनाथ दिखाने भी ले जाइएगा। ठीक, क्या कहा उनकी माँ ने कि आप बच्चों को बुद्ध के बारे में तो बताएंगे, साथ साथ उन्हें सारनाथ दिखाने भी ले जाएं। ठीक, ये उसके विचार थे। आइए हम जानते हैं। ठीक, देखिए बुद्ध की कहानी पढ़ते हैं। बुद्ध कौन थे? देखिए बुद्ध, बुद्ध की कहानी। बुद्ध धर्म के संस्थापक सिद्धार्थ थे। जो बुद्ध धर्म में आपने इसका नाम सुना ही होगा, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बुद्ध, जैन, इन सभी के नाम आपने सुना ही होगा। जिसमें एक धर्म है बुद्ध, ठीक, बौद्ध। ठीक है, बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे? सिद्धार्थ, जिन्हें गौतम के नाम से भी जाना जाता है। ठीक, जिनके बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ, और बाद में इन्हें गौतम की उपाधि मिल गई थी, जिसे गौतम बुद्ध बोला जाता है। ठीक, ठीक, संस्थापक कौन थे? सिद्धार्थ। इनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था, बाद में इन्हें गौतम की उपाधि दे दी गई थी, तो आज लोग इन्हें गौतम बुद्ध के नाम से जानते हैं। इनका जन्म लगभग पच्चीस सौ वर्ष पूर्व हुआ। कितने साल पहले पूर्व हुआ? लगभग पच्चीस सौ वर्ष पहले इनका जन्म हुआ। ये वह समय था जब लोगों के जीवन में तेजी से परिवर्तन हो रहे थे। ये किस टाइम की बात है? जब लोगों के जीवन में बहुत सारे परिवर्तन देखने को मिल रहे थे। जैसा कि तुमने अध्याय पाँच में पढ़ा है, महाजनपद में कुछ राजा इस समय बहुत शक्तिशाली हो गए थे। तो जो महाजनपद में कुछ राजा हैं, जैसे मगध हुआ, ठीक, बज्जी हुआ, इनके राजा क्या बहुत शक्तिशाली हो गए थे। जैसे हज़ारों सालों के बाद फिर से नगर उभर रहे थे। कि पहले भारत इतना वो नहीं था, धीरे धीरे नगर उभरने लगे थे, जनपद आते आते नगर बहुत अच्छे बन गए थे। गाँव के जीवन में भी बदलाव आ रहा था, धीरे धीरे जो गाँव है उनके जीवन में बदलाव आ रहा था। ठीक, जो बहुत से विचारक हैं, विचारक मतलब जो लिखते रहते हैं कहानियाँ, हिस्ट्री के बारे में पढ़ते रहते हैं, वो पर जो परिवर्तन हुआ उसको समझने का प्रयास कर रहे थे और जीवन के सच्चे अर्थ को जानना चाह रहे थे। जैसे बुद्ध क्षत्रिय थे, जो बुद्ध लोग होते हैं वो क्षत्रिय थे तथा शाक्य नामक एक छोटे से गण से संबंधित थे। युवावस्था में ही ज्ञान की खोज में उन्होंने घर के सुखों को छोड़ दिया। जो बुद्ध थे सिद्धार्थ, उन्होंने क्या युवावस्था में ही अपने घर को छोड़ दिया। ज्ञान की प्राप्ति के लिए उन्होंने अपने घर को छोड़ दिया और वो क्या चले गए, भ्रमण पर चले गए, बाहर चले गए। ज्ञान की प्राप्ति के लिए उन्होंने स्वयं ही रास्ता ढूँढने का निश्चय किया। उन्होंने ज्ञान की प्राप्ति के लिए स्वयं ही रास्ता निश्चय किया कि उन्हें कहाँ जाना है, ठीक। इसके लिए उन्होंने बोध गया, जो अब कहाँ पे है, बिहार में, एक पीपल के नीचे कई दिनों तक तपस्या की, ठीक। उन्होंने एक पीपल के नीचे बैठकर बहुत सालों तक तपस्या की और जो कहाँ पे था, बोध गया, आज बिहार में पड़ता है बोध गया, ठीक। इसके बाद से बुद्ध के रूप में आने लगे। जब उन्हें ज्ञान प्राप्त हो गया कि पहले तो उन्हें बहुत साल तक तपस्या की, उसके बाद जब उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हो गई तो उन्हें बुद्ध के रूप में जाने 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 लगा, ठीक। जहाँ उन्होंने पहली बार उपदेश दिया था कुशीनगर, कहाँ उपदेश दिया था, कुशीनगर में, ठीक। कुशीनगर में मृत्यु के पहले का शेष जीवन उन्होंने पैदल ही एक स्थान से दूसरे स्थान तक की यात्रा करके और लोगों को शिक्षा देने में व्यतीत किया, ठीक है। मृत्यु के पहले पहले क्या किया उन्होंने, स्वयं एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाते थे, मतलब किसी भी वाहन का उपयोग नहीं करते थे, वो हमेशा पैदल चलते थे, ठीक। बुद्ध ने शिक्षा दी। तो बुद्ध का जीवन है बहुत दुखों और कष्टों से भरा हुआ था। उनका जीवन सरल तो था नहीं, बहुत दुख झेले उन्हें, बहुत कष्ट झेले, तभी जाकर उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई। ऐसा हमारी इच्छा और लालसा जो हमें पूरी नहीं हो सकती के कारण होता है। कभी कभी हम जो चाहते हैं वह प्राप्त करके, जैसे कि हम कुछ चीज़ चाहते हैं लेकिन वो हमें प्राप्त हो जाती है, उसके बाद हमारे मन में संतुष्ट नहीं होती है, हमें उससे भी ज़्यादा कुछ चाहने की आस आ, आ जाती है, ठीक। ठीक, बुद्ध ने क्या कहा था? बुद्ध ने कहा था कि लोग किसी शिक्षा को केवल इसलिए स्वीकार नहीं करें कि ये उनका उपदेश है, बल्कि वे उसे अपने विवेक से मापे। आओ, ठीक, जैसा कि नहीं उन्होंने बोल दिया कि इस चीज़ को अपनाओ, उस चीज़ को अपनाओ, ऐसा नहीं, खुद सोचे समझे ये ठीक हमारे लिए सही है या नहीं, फिर उसके बाद उसे अपनाएं, ठीक। अब उपनिषद क्या होते हैं, उपनिषद को जान लेते हैं। जिस समय बुद्ध उपदेश दे रहे थे उसी समय या उससे भी थोड़ा पहले अन्य चिंतक भी कठिन प्रश्नों का उत्तर ढूँढने का प्रयास कर रहे थे, ठीक। उनमें से कुछ मृत्यु के बाद के जीवन के बारे में जानना चाहते थे, जबकि अन्य यज्ञों की उपयोगिता के बारे में, ठीक। इनमें से अधिकांश चिंतकों चिंतकों मतलब है नहीं चिंता होती किसी भी चीज़ की, मतलब जानने की इच्छा, तो लगातार कुछ ना कुछ ढूंढते रहते हैं। माना था कि विश्व में कुछ ऐसे ठीक, उनका क्या मानना था कि विश्व में कुछ तो ऐसा है जो कि स्थायी है और जो मृत्यु के बाद ही बचा रहता है। उनका क्या मानना था कि जो स्थायी और हमेशा मृत्यु के बाद ही बचा रहता है। उन्होंने इसका वर्णन आत्मा तथा ब्रह्मा अथवा सार्वभौम आत्मा के रूप में किया। ठीक, वे मानते थे कि अंतः आत्मा तथा ब्रह्मा एक ही है। जो हमारी आत्मा है और परम ब्रह्मा वो एक ही है, ये दोनों अलग अलग नहीं है। ऐसे कई विचारों का संकलन उपनिषदों में हुआ। देखिए, ऐसे जो उनके विचार है, उन्होंने एक उपनिषद बनाया, जो भी उनके दिमाग में आया, मतलब विचार हुए, जो भी उन्होंने ज्ञान की प्राप्ति की, जो भी उन्हें पता चला, उन्होंने एक उपनिषद में बनाया उसे। उपनिषद उत्तर वैदिक ग्रंथों का हिस्सा थे। क्या एक वेद का ग्रंथ था, वैदिक ग्रंथों का यह हिस्सा थे। उपनिषद का साथ भी करते गुरु के समीप बैठना। गुरु, इसका क्या अर्थ है? उपनिषद का अर्थ है गुरु के समीप बैठना। इन ग्रंथों में अध्यापकों और विद्यार्थियों के बीच बातचीत का संकलन किया गया है। मतलब जो गुरु और जैसे टीचर और जो स्टूडेंट के बीच जो बातचीत होती है ना, वो इसमें लिखा गया है। ठीक, ये विचार वार्तालाप बातचीत के रूप में लिखा गया है। और इन जो वार्तालाप है, मतलब स्टूडेंट गुरु, इनमें अधिकांश पुरुष ब्राह्मण और राजा होते थे, क्योंकि पहले ब्राह्मणों को ही शिक्षा का अधिकार होता था, ब्राह्मण और राजाओं के बेटे क्षत्रियों को ही। तो क्या वार्तालाप में स्टूडेंट जो शिक्षक है वो ब्राह्मण ही होगा और जो स्टूडेंट है वो राजा के बेटे ही होंगे या क्षत्रिय होंगे? तो पहले वार्तालाप में हिस्सा लेने का अधिकार ब्राह्मण और राजा को ही था। ठीक, अब पढ़ लेते हैं जैन धर्म, जैन धर्म के बारे में। ठीक, इसी युग में पच्चीस सौ भरपूर जैन धर्म की स्थापना हुई और इसके अंतिम जो तीर्थकर हैं वर्धमान महावीर ने अपने विचारों का प्रसार किया। ठीक, ये बज्जी के संघ लिच्छवी कुल के एक क्षत्रिय राजकुमार थे। ये कहाँ के राजकुमार थे? महावीर बज्जी संघ के लिच्छवी कुल के एक क्षत्रिय राजकुमार थे। इस संघ के विषय में हम पिछले अध्याय में पढ़ चुके हैं। ठीक, तीस वर्ष की आयु में उन्होंने घर छोड़ दिया था। इन्होंने भी तीस वर्ष की आयु में घर छोड़ दिया था और जंगल में रहने लगे। बारह वर्ष तक कठिन में जी एक तपस्या करने के बाद उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई। ऐसा ही सिद्धार्थ के साथ हुआ था। उन्होंने भी ज्ञान की प्राप्ति के लिए घर छोड़ दिया। ठीक, इन्होंने भी अपनी तीस वर्ष की आयु में घर को छोड़ दिया और जंगल में जाकर रहने लगे। वहाँ पे यहाँ इन्होंने खूब तपस्या की, जिसके बाद इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई। ठीक, इनकी शिक्षा की सरल थी। सत्य जानने की इच्छा रखने वाले प्रत्येक स्त्री और पुरुष अपना घर छोड़ देना चाहिए। ये मानते थे कि जिनको भी सत्य के बारे में जानना है, ये चाहे वो स्त्री हो या पुरुष हो, उन्हें अपना घर का त्याग कर देना चाहिए और कहीं पे दूर जाकर अपने उत्तर में सत्य को ढूंढना चाहिए। उन्होंने अहिंसा के नियमों को कड़ाई से पालन करना चाहिए। ठीक, उन्होंने बोला कि अहिंसा को अपनाओ, किसी भी जीव को कष्ट मत दो और ना ही किसी की हत्या करनी चाहिए। महावीर का कहना था कि सभी जीव जीना चाहते हैं और उन्हें जीने, ठीक है, सभी के लिए जीवन प्रिय। इनका मानना था किसी भी जीव जंतु पशु किसी को भी मारा ना जाए, क्योंकि जितने भी जीव जंतु होती सभी जीना चाहते हैं। ठीक, ठीक, जैन, ठीक, महावीर ने अपनी शिक्षा प्राकृतिक में दी। यही कारण है कि साधारण जन भी उनके तथा उनके अनुयायियों की शिक्षा को समझ सके। देश के अलग अलग हिस्सों में प्राकृतिक अलग अलग रूप से प्रचलित थे। ठीक, जैसे मगध में बोली जाने वाली मगधी भाषा। जैन नाम से जाने गए महावीर के अनुयायी को भोजन के लिए भिक्षा मांगकर सादा जीवन बिताना होता था। जो जैन धर्म अपनाते थे उनको वो भिक्षा मांग मांग कर अपना जीवन जीते थे। उन्हें पूरी तरह से ईमानदार होना पड़ता था, बिल्कुल ईमानदार, न चोरी करने की सख्त हिदायत थी। उन्हें ब्रह्मचार्य का पालन भी बहुत कठिनाई से करना पड़ता था, ठीक। और अपने जो भी वस्त्र हैं, चाहे पुरुष हो, ठीक, पुरुषों को वस्त्रों सहित सब कुछ त्याग देना पड़ता था। जो पुरुष होते थे उनको अपना वस्त्र भी त्याग देना पड़ता था। ठीक, जैन धर्म का मतलब क्या होता है? जैन शब्द जिन जिन शब्द से निकला है, जिसका अर्थ है विजेता। जैन का मतलब क्या होता है? विजेता। महावीर को निशब्द का प्रयोग क्यों हुआ? महावीर के लिए जिन शब्द का प्रयोग क्यों हुआ? ठीक है, अधिकांश व्यक्तियों के लिए ऐसे कड़े नियमों का पालन करना बहुत कठिन होता है। ठीक है, आमतौर पर कोई भी नॉर्मल व्यक्ति हो वो इन नियमों का पालन नहीं कर पाएगा, ना ही ब्रह्म ब्रह्मचार का, ना ही अपने का वस्त्र त्याग का। फिर भी हज़ार व्यक्ति में कुछ ऐसे होते हैं जो ये जीवन शैली सीख लेते हैं, सीखने के लिए अपने घर को छोड़ दिया। कई अपने घरों पर ही रहे और भिक्षु बने लोगों को भोजन प्रदान कर उनकी सहायता करने लगे। ठीक, संघ संघ के बारे में पढ़ लेते हैं। ठीक, महावीर और बुद्ध दोनों का ही मानना था कि घर का त्याग करने पर ही सच्चे ज्ञान की प्राप्ति हो सकती है। जो महावीर थे और गौतम बुद्ध थे, इन दोनों का मानना था कि घर की ज्ञान की प्राप्ति घर को ही छोड़ के की जा सकती है, एकांत में बिल्कुल। ऐसे लोगों के लिए संघ नामक संगठन बनाया गया, जहाँ पर घर का त्याग करने वाले लोग एक साथ रह सके। मतलब एक संघ बनाया गया, कोई भी, ठीक, जिसमें जो भी घर छोड़ते हैं उनके रहने की व्यवस्था की गई कि वो यहाँ आके रह सकते हैं। ठीक, संघ में रहने वाले बुद्ध भिक्षुक के लिए बनाए गए नियम विनय पिटक नामक ग्रंथ मिलते हैं। जो भी नियम बनाए गए थे भिक्षुओं के लिए वो कहाँ मिलते हैं? विनय पिटक में नामक ग्रंथ में। में पता चलता है कि संघ में पुरुषों और स्त्रियों के रहने की अलग अलग स्थिति, जो पुरुष और स्त्री है वो अलग अलग जगह रहते थे, एक साथ नहीं रहते थे। पुरुषों पुरुषों के रहने की जगह अलग थी और स्त्रियों की अलग थी। सभी व्यक्ति संघ में प्रवेश ले सकते थे, जो भी व्यक्ति संघ में प्रवेश ले सकते थे, ऐसी कोई भी पाबंदी नहीं थी। हालाँकि संघ में प्रवेश के लिए बच्चों को अपने माता पिता से और दासों को अपने स्वामी से, राजा के यहाँ से काम करने वाले लोगों को राजा से तथा कर्जदारों को अपने देनदारों से अनुमति लेनी होती। मतलब जो बच्चा है उसे अपने पेरेंट्स की परमिशन लेनी पड़ेगी, जो नौकर है उन्हें राजाओं से परमिशन लेनी पड़ती थी, और जो कर्जदार हैं उन्हें अपने जिनसे कर्जा लिया है उससे अनुमति लेनी पड़ती थी। ये वहाँ के नियम थे। संघ में प्रवेश लेने वाले स्त्री पुरुष बहुत सादा जीवन जीते थे, बिल्कुल नॉर्मल जीवन। वे अपना अधिकांश समय ध्यान करने में बिताते थे। वे क्या करते, ज़्यादातर समय अपने दिन का ध्यान बिल्कुल मेडिटेशन करने में बिताते थे। दिन के एक निश्चित समय में वे शहर या गाँव में घूमने भिक्षा मांगने जाते थे।
यही कारण है उनके भिक्षु अथवा भिक्खुनी साधु भिखारी के लिए प्राकृतिक शब्द कहा गया है। वे आम लोगों को शिक्षा देते थे। जो भी भिक्षा मांगने जाते थे तो जो भी लोग मिलते थे उन्हें शिक्षा देते वे निकल जाते थे। बिहार। जैन तथा बुद्ध भिक्षु पूरे साल एक स्थान से दूसरे स्थान तक घूमते हुए उपदेश दिया करते थे। जो भी जैन धर्म के और बुद्ध धर्म के भिक्षु है वो एक स्थान से दूसरे स्थान तक लगातार घूमते रहते थे। भिक्षा मांगने के साथ साथ वो ज्ञान भी बांटा करते थे। केवल वर्षा ऋतु में ही जब यात्रा करना कठिन हो जाता था, तो बारिश के मौसम में यात्रा करना कठिन हो जाता था, तो वो एक स्थान पर ही निवास करते थे। ऐसे समय में अपने अनुयायी द्वारा उद्यानों में बनाए गए अस्थायी निवासों में अथवा पहाड़ी क्षेत्रों की प्राकृतिक गुफा में रहते थे। ठीक है, बारिश के समय उनका क्या एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना कठिन था, इसलिए ज़्यादातर अनुयायियों द्वारा जो उद्यान बनाए गए उनमें रहते थे या तो प्राकृतिक गुफा में रहते थे। जैसे जैसे समय बीतता गया, जो भिक्षु भिक्षुणी है स्वयं तथा उनके समर्थकों ने अधिक स्थायी शरण स्थलों की आवश्यकता का अनुभव किया कि जो लोगों को लगा कि इनके लिए एक स्थायी शरण स्थल बनाना चाहिए जहाँ पे ये आके रह सके, तब उन्होंने क्या किया, बिहार कहा गया। जो भी शरण स्थल है जहाँ पे वो रहते थे उनको बिहार कहा गया। ठीक, आरंभिक बिहार लकड़ी के बनाए गए। जो शुरुआत में बिहार की शुरुआत कहाँ से हुई, लकड़ी से हुई, बाद में इसका निर्माण ईंटों से किया गया। ठीक, ये कहाँ ये देखने को कहाँ मिलते हैं, ये सबसे ज़्यादा देखने को पश्चिमी भारत में विशेषकर कुछ बिहार पहाड़ियों को खोद कर बनाए गए हैं, जैसे आप इस पिक्चर में देख सकते हैं फोटो में। इस टाइप से पहाड़ों को काट कर इसमें रहने की व्यवस्था की गई है। इसके बाद इसके उपयोगी शब्द पढ़ लेते हैं। प्राकृतिक जो पृथ्वी से प्राप्त होता है, आत्मा जो हमारी शरीर के अंदर पाई जाती है, ब्रह्मा ईश्वर से ले सकते हैं। उपनिषद, उपनिषद में आत्मा जो भी मतलब ज्ञान दिया गया है इसमें उपनिषदों में। अहिंसा बिल्कुल शस्त्र का प्रयोग ना करना बिल्कुल। जैन, जैन का मतलब होता है सफल। ठीक, भिक्षु मतलब भिक्षा से होगा। संघ का जहाँ पे आदमी मतलब रह सकते हैं, जो भिक्षु जो भी घर को त्यागते हैं ना उनके लिए संघ बनाएगा। बिहार जो भी भिक्षा मांगने के लिए इधर उधर भटकते हैं, ठीक, जो भी बुद्ध धर्म के और जैन धर्म के जो भी भिक्षु है मतलब जिन्होंने अपना घर छोड़ दिया है ज्ञान की प्राप्ति के लिए, वो क्या करते हैं, एक स्थान से दूसरे तक विचरण करते रहते हैं ज्ञान की प्राप्ति के लिए और लोगों को सही रास्ते पे लाने के लिए। ठीक, वो जिन मतलब जो भी लोग उनके मिलते हैं उनको ज्ञान देते रहते हैं। ठीक, उन बिहार उनकी देखिए बहुत से लोग क्या थे पहले ज्ञान की प्राप्ति के लिए घर छोड़ देते थे और अपनी भोजन की भोजन की जरूरत सभी को पड़ती है, तो क्या करते थे भिक्षा से अपना भोजन प्राप्त करते थे और लगातार वे एक स्थान दूसरे स्थान तक जाते रहते थे, कहीं एक स्थान पर नहीं रहते थे। लेकिन बारिश के मौसम में क्या होता है कि उनको एक स्थान दूसरे जाने में कठिनाई होती थी, इसलिए ये जो इसलिए ये लोग क्या करते थे, इनके लिए बिहार बनाया गया जहाँ पे ये रह सके। आश्रम जहाँ पे मतलब साधु संत रहते हैं, आश्रम आपने सुना ही होगा, ठीक। तो बुद्ध धर्म और जैन धर्म इनको क्या बहुत सरल भाषा में बताया गया है, ठीक। ये हमारे महान धर्म है, ठीक। बुद्ध धर्म को गौतम बुद्ध के द्वारा अपनाया गया है, ठीक। उनके नाम पे ही बुद्ध पड़ा। और महावीर के कारण जैन धर्म के संस्थापक महावीर है। और बुद्ध धर्म के संस्थापक कौन है? ऋषि गौतम, वो गौतम बुद्ध, जिनका बचपन का नाम सिद्धार्थ था। आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो। यदि आपको किसी प्रकार कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं, ठीक। हमारा नंबर भी लिंक में दिया गया है, आप हमें व्हाट्सअप करके ही पूछ सकते हैं, ठीक। हमारी वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.